फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं paneer lababdar, मखनी दाल और उसके साथ बनाएँगे पराठे। मखनी दाल के लिए मैंने यहाँ पे कुछ खड़े मसाले लिए हैं, जैसे कि एक इंच का टुकड़ा दालचीनी का, आठ से दस काली मिर्च, चार से पाँच हमने ली है लौंग और एक बड़ी इलायची। दालों में मैंने ली है उड़द की दाल दो कप, राजमा लिया है एक कप और चने की दाल ली है आधा कप। इन सब दालों को आपको रात भर के लिए भिगो कर रख देना है। ये देखिए कुछ इस तरीके से ये दिखेंगी। इसके बाद इन सब दालों को हमें डालना है कुकर के अंदर। ये देखिए कुकर के अंदर हमने डाल दिया है और फिर इसके अंदर हम डाल रहे हैं खड़े मसाले की जो पोटली हमने बनाई थी वो इसके अंदर डाल देंगे और नमक डाल रहे हैं एक चम्मच और पानी डालेंगे हम इसके अंदर तीन ग्लास के करीब। और इसका मसाला बनाने के लिए हमने चार बड़े टमाटर ले लिए हैं, चार हरी मिर्चें ले ली हैं और दो ली हैं हमने मीडियम साइज की प्याज, एक इंच का टुकड़ा अदरक का और सात से आठ लहसुन की कलियां। इन सबको एक एक फाइन पेस्ट आपको बना लेना है। फिर मैं ऑयल, ये देखिए ऑयल डाल रही हूँ फोर टेबल स्पून और फिर इसके अंदर डालेंगे हम मक्खन। ये देखिए मैंने इसके अंदर मक्खन डाल दिया है और फिर इसके अंदर हम डालेंगे दो साबुत खड़ी मिर्चें, जो लाल खड़ी मिर्चें आती हैं वो आपको डाल देनी है। और फिर इसके अंदर हम डालेंगे पेस्ट, जो टमाटर प्याज का हमने अभी पेस्ट तैयार किया है वो इसके अंदर डाल देंगे और इसको तब तक भूनेंगे जब तक ये अपना ऑयल रिलीज ना कर दे। ये देखिए हम इसको अच्छी तरीके से भून रहे हैं। अब ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से मसाला अच्छी तरीके से भुन चुका है, ऑयल भी रिलीज हो चुका है। इसके अंदर आधा चम्मच के करीब हम डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर हम इसके अंदर डालेंगे वन टेबल स्पून और कश्मीरी लाल मिर्ची हम डालेंगे इसके अंदर आधा चम्मच और लाल मिर्ची भी हम इसके अंदर डालेंगे आधा चम्मच। और ये डाला है मैंने टू टेबल स्पून के करीब किचन किंग। इन सब मसालों को हम अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक ये ऑयल रिलीज ना कर दें। ये देखिए ऑयल रिलीज हो चुका है। इसके अंदर डाल दिया मैंने नमक, नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट। और फिर मैंने इसके अंदर डाला है ड्राई फ्रूट का पेस्ट, जैसे कि काजू मैंने ले लिए थे पंद्रह, दस मैंने बादाम ले लिए हैं और फोर टेबल स्पून के करीब मैंने ले लिया था मगज। उन्हें भिगो के मैंने दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दिया था, फिर उसका एक फाइन पेस्ट मैंने बना लिया है। इसको भी डाल के हमें अच्छी तरीके से भूनना है जब तक ऑयल साइड से अच्छा सा रिलीज ना हो जाए। ये देखिए ऑयल भी अच्छी तरीके से रिलीज हो गया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे दालें जो हमने उबाली थी और वो जो खड़े मसाले की हमने इसके अंदर पोटली डाली थी वो आपको निकाल कर फेंक देनी है। ये देखिए दाल हम मसाले में अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। अगर आपको थोड़ा पतली दाल पसंद है तो उसके अंदर पानी आप एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। ये देखिए, दाल हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर ली है। अब इसके अंदर डालेंगे हम फ्रेश क्रीम। फ्रेश क्रीम मैंने इसके अंदर डाली है एक कप। अगर आपको कम डालनी है तो कम भी डाल सकते हैं, ज़्यादा डालनी है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। फ्रेश क्रीम मैंने यहाँ पे मार्केट वाली यूज़ की है। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम मार्केट वाली नहीं है तो वो घर में जो दूध आता है उसके ऊपर मलाई जम जाती है, उसको आपको मिक्सर में डालकर अच्छी तरीके से फेंट लेना है एक से दो मिनट के लिए, फिर वो मलाई आप इसके अंदर डाल सकते हैं। ये देखिए, दाल बहुत ही अच्छी बन रही है। हम दो मिनट के लिए मलाई डालने के बाद पकाएँगे और फिर हम इसके अंदर डाल रहे हैं थोड़ा सा हरा धनिया। ये देखिए, दाल बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। बहुत ही आसान सी रेसिपी है, आप लोग भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, दाल कितनी ज़बरदस्त बन के तैयार हो चुकी है। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा और क्रीम डाल दूंगी, उससे ये देखने में भी अच्छी लगेगी और खाने में भी। हम जितना भी मलाई और मक्खन ये सब डालते हैं इन चीज़ों में, ये उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बन जाती हैं। dal makhani हमारी बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है। अब हम बनाने लग गए हैं paneer lababdar. यहाँ पर पैन में मैंने फोर टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल डाला हुआ है और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ ये मक्खन। फिर मैं डाल रही हूँ एक बड़ी इलायची और तीन छोटी इलायची, जो हरी इलायची होती है वो डालनी है, और सात से आठ आपको डालनी है लौंग। ये देखिए, फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब ज़ीरा और आपको ये देखिए इस तरीके से मिक्स कर लेना है। इसको जलाना नहीं है, हल्का सा ही इसको, इसके अंदर स्मेल आ जाए, बस हाफ मिनट के लिए आपको इसको पकाना है। फिर इसके अंदर मैंने डाला है दो मीडियम साइज का प्याज, आपको रफली चॉप करके इसके अंदर डाल देनी है। इसको दो मिनट के लिए फ्राई कर लेनी है प्याज। देखिए इस स्टेज तक आपको प्याज को फ्राई करना है। फिर इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चार बड़े टमाटर, चार से पांच आपको इसके अंदर बड़े टमाटर डाल लेने हैं। ये देखिए हमने इसके अंदर टमाटर डाल दिया है, ये देखिए। और आपको इसको अच्छी तरीके से फ्राई करना है। टमाटर जल्दी से गल जाएं इसलिए हम इसके अंदर एक चम्मच नमक डाल रहे हैं, या फिर अकॉर्डिंग टू टेस्ट अपने हिसाब से आप इसके अंदर नमक डाल सकते हैं। इसको तब तक पकाना है जब तक आपका टमाटर अच्छी तरीके से गल ना जाए। दस मिनट लगेगा आपको हाई फ्लेम में टमाटर गलने में। ये देखिए टमाटर बहुत ही अच्छी तरीके से गल चुका है। इसे ठंडा करके आपको मिक्सर में बहुत ही फाइन सा पेस्ट बना लेना है।
फिर उसी पैन में मैंने टू टेबलस्पून रिफाइंड ऑयल डाला है, वन टेबलस्पून मैंने डाला है अदरक और लहसुन का पेस्ट और एक मिनट के लिए आपको अच्छी तरीके से अदरक और लहसुन का पेस्ट भून लेना है। ये देखिए। और फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। एक चम्मच मैंने इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया है। उससे क्या होता है, कलर बहुत अच्छा आता है। और फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ये टमाटर प्याज वाला जो हमने पेस्ट अभी बना के रखा हुआ था, वो इसके अंदर आपको डालना है और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अब मैं डालूँगी दो मिनट के बाद, जब हमने ये पेस्ट डाल दिया है उसके अंदर अब डालेंगे हम मसाले। मसालों में मैंने धनिया पाउडर लिया है टू टेबल स्पून, हल्दी पाउडर लिया है थ्री टीस्पून और मैं डाल रही हूँ इसके अंदर किचन किंग। किचन किंग मैं इसके अंदर डाल रही हूँ टू टेबल स्पून भरकर। मेरे किचन किंग में थोड़ा सा ज़्यादा मिर्चें हैं, इसलिए मैंने लाल मिर्चें इसके अंदर नहीं डाली हैं। अगर आपके किचन किंग में ऐसा कुछ नहीं है तो आप इसके अंदर लाल मिर्च का पाउडर ज़रूर डालें। और मेरे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर में भी थोड़ा सा मिर्चें थी, इसलिए मैंने लाल मिर्चें नहीं डाली हैं। फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ काजू, बादाम और मगज़ का पेस्ट। काजू मैंने पंद्रह ले लिए थे और बादाम दस और फोर टेबल स्पून मैंने ले लिया था मगज़। उन्हें दस से पंद्रह मिनट के लिए मैंने भिगो दिया था, फिर उसका मैंने पेस्ट पीस दिया था, वो मैंने इसके अंदर डाल दिया। इससे बहुत ही अच्छा क्रीमी सा फ्लेवर, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और एक चम्मच हम इसके अंदर डाल रहे हैं कसूरी मेथी। ये देखिए, इसे हमें तब तक भुनना है जब तक ये ऑयल रिलीज ना कर दे। ये देखिए, कसूरी मेथी से बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर इसके अंदर आता है। और धीरे धीरे साइड से इसका ऑयल देखिए, आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा सा दिख रहा है। इसका मतलब ये है कि बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुका है। इसके अंदर फिर हमने 250 ग्राम पनीर डाल दी है। पनीर के मैंने ट्रायंगल शेप में मैंने काट ली थी, वो मैंने डाल दी है। पनीर डालने के बाद पाँच मिनट आपको पकाना है। फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ फ्रेश क्रीम। मार्केट वाला ही फ्रेश क्रीम मैंने यहाँ पे हाफ कप के करीब यूज़ किया है। अगर आपके पास घर में जो मलाई आती है, अगर वो चीज़ नहीं है, घर में जो मलाई होती है दूध के ऊपर, वो आप मिक्सर में फेंट कर इसके अंदर डाल सकते हैं। जितना मलाई डालेंगे उतना ज़्यादा टेस्टी होता है। बटर अगर एक्स्ट्रा आप डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। और पाँच मिनट के लिए आपको पकाना है। फिर इसके अंदर हमने डाल दी है हरी धनिया। हरिया हरी धनिया डालने से बहुत ही अच्छा बन जाता है। और ऊपर से मैंने और फ्रेश क्रीम डाल दी है। ये देखिए हमारी paneer lababdar बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है। बड़ी ही आसान सी रेसिपी है, आप लोग भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। और फिर हम बना रहे हैं पराठे। पराठों के लिए मैदा मैंने लिया है एक किलो और उसके अंदर एक अंडा डाल दिया है, नमक एक चम्मच डाल रही हूँ और फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो चम्मच चीनी और तेल मैं इसके अंदर डाल रही हूँ दो चम्मच। और जो घर का सोडा होता है वो इसके अंदर आपको डालना है, दो चुटकी आपको मीठा सोडा जिसे बोलते हैं घर में होता है वो आपको इसके अंदर डालना है। और फिर मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ये दूध। दूध मैंने डाला है एक कप के करीब। और आपको क्या करना है, पानी डाल के इसके अंदर थोड़ा थोड़ा जैसे हम आटा गूंथते हैं उसी तरीके से आपको गूंद लेना है। और 10 मिनट के लिए मैंने इसको रख दिया था और 10 मिनट के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। और मैंने थोड़ा सा आ, मैदा ले लिया था और उसको गोल सी बॉल बना के फिर एक इस तरीके से गोल रोटी बना ली है। उसके ऊपर मैं ये तेल लगा रही हूँ और फिर उसके ऊपर से आपको छिड़कना है ये मैदा और फिर आपको इस तरीके से रोल करना है। ये देखिए इस तरीके से इसकी परतें बनती हैं, एक के ऊपर एक इस तरीके से आपको बनाना है। देखिए हम इसको फोल्ड कर रहे हैं। ये देखिए बहुत सारे तरीके होते हैं इनको फोल्ड करने की, परतें दिखाने के, आप वो भी यूज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसी तरीके से बनाती हूँ। और फिर आपको इस तरीके से रोल कर लेना है। ये देखिए, ये देखिए रोल हो चुका है। ये देखिए ये कुछ इस तरीके से दिखेगा और आपको इस तरीके से बेल लेना है। एक छोटा सा बेल लेंगे, फिर उसके ऊपर इस तरीके से हमें हरी धनिया लगाकर थोड़ा सा मैदा डाल के आपको इसको भी बेल लेना है। फिर गरम तवे के ऊपर आपको इस तरीके से डाल देना है। अलट पलट के आपको इस तरीके से सेक लेना है। सेकने के बाद ये देखिए हम इसके ऊपर रिफाइंड तेल लगा रहे हैं, आप बटर भी लगा सकते हैं। ये देखिए हमने ऑयल लगा दिया है। फिर इसको हम पलट लेंगे और दूसरी साइड भी हम ऑयल लगा लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पराठे बनके तैयार हो जाते हैं। इवन जो काठी रोल ये सब हम खाते हैं, यही रेसिपी है, सेम ऐसा ही पराठा बनके तैयार हो जाता है। और ये हमारे पराठे बनके तैयार हैं। अगर आपको मेरा ये चैनल wishadish पसंद आया हो तो please leave a comment, subscribe, like and share.